हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका पॉलिटी के एक न्यू वीडियो में। और आज के वीडियो में जानेंगे हम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में, जिसे आप Controller And Auditor General बोलते हैं। से अगर शॉर्ट में बात करें तो CAG के नाम से जानते हैं आप, जिसे जिसे किस नाम से जानते हैं, CAG। तो Controller And Auditor General से बनने वाले तमाम फैक्टों की बात करेंगे जो एग्जाम के नज़रिए से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर रहिएगा। चलिए तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो आपसे पूछा जाएगा कि इसकी स्थापना, इस पद की स्थापना कब की गई थी। तो देश में अगर हम बात करें तो ये सबसे पुराना पद है। देखिए अठारह सौ अंठावन में इसे महालेखाकार के रूप में इसकी स्थापना की गई थी, विशेष रूप से याद रखिए, यानी कि ब्रिटिश के ज़माने में, यानी ब्रिटिश अंग्रेजों के ज़माने में इसकी स्थापना हो चुकी थी इस पद की, और अठारह सौ अंठावन से चला आ रहा है विशेष रूप से। हालांकि समय बदलता गया और समय के साथ साथ इसमें नामों में कई प्रकार के परिवर्तन किए गए। महालेखाकार इसके आ, पहला पद था जिसे अठारह सौ अंठावन में बनाया गया था। इसके बाद फिर समय के बाद अठारह सौ छियासठ में भी इसमें चेंजेस हुआ, इसे नियंत्रक महालेखा परीक्षक कहा गया। फिर इसके बाद समय बदलता गया और नाइनटीन फिफ्टी में अगर बात करें स्वतंत्रता पश्चात इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया, विशेष रूप से याद रखिएगा। चलिए तो सबसे पहले पॉइंट की बात की हमने यहाँ पर स्थापना की। अब बात कर लेते हैं इसकी नियुक्ति कौन करता है, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इसकी नियुक्ति कौन करता है तो राष्ट्रपति द्वारा इसकी नियुक्ति की, की जाती है, विशेष रूप से याद रखिएगा। CAG की नियुक्ति जो नहीं CAG की जो नियुक्ति करते हैं कौन करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं महामहिम, विशेष रूप से याद रखना है आप लोगों को। क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें वहीं तो देखिए इसके कार्यकाल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका कार्यकाल क्या होता है, देखिए कार्यकाल जो इसका होता है छः वर्ष, विशेष रूप से याद रखिए इसका जो कार्यकाल छः वर्ष होता है। लेकिन छः वर्ष के पहले अगर पैंसठ वर्ष की आयु कोई व्यक्ति कंप्लीट कर लेता है तब भी पद से त्यागपत्र देना होता है, विशेष रूप से याद रखिएगा। यानी छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक विशेष रूप से पॉइंट जरूर याद रखना। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो देखिए यहाँ इसको हटाने की प्रक्रिया क्या है। तो इसके हटाने की जो प्रक्रिया है जो राष्ट्रपति पर विशेष रूप से याद रखना है, जो राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया होती है जिसे महाभियोग के नाम से जानते हैं, विशेष रूप से याद रखिए कि संसद में महाभियोग लाया जाता है और संसद में जैसे महाभियोग छियासठ परसेंट से बहुमत से पारित हो जाता है तभी ये पद से हटाए जा सकते हैं, विशेष रूप से याद रखिएगा। और संसद में जो महाभियोग लाया जाता है लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास होता है, इसके बाद ये पद से हटाए जा सकते हैं। तो एक पॉइंट जरूर याद रखना, हटाने की प्रक्रिया क्या है, महाभियोग। लेकिन याद रखिएगा इस महाभियोग शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि महाभियोग शब्द का प्रयोग सिर्फ राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया के लिए किया जाता है। क्लियर है, लेकिन मेथड सेम ही रहेगी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो देखिए ये आर्टिकल जितने भी हैं ना, ये अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन तक आर्टिकल है, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में पूछे जा चुके हैं अभी तक, तो आप लोगों को इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और ये याद रखना है। देखिए इन आर्टिकलों की अगर हम बात करें तो संविधान के भाग पाँच में आप सभी जानते हैं कि संघ सरकार की बात संविधान के भाग पाँच में है और संविधान के भाग पाँच में संघ सरकार और संघ सरकार का ही एक हिस्सा है आपका CAG.
क्लियर है? तो पॉइंट टू पॉइंट देखिए, यहाँ पर 148 में कहा गया कि भारत का एक CAG होगा। भारत में एक CAG, क्योंकि ये संवैधानिक पद है, विशेष रूप से याद रखना होगा। अब जब भी कोई संवैधानिक पद होता है तो कहीं ना कहीं किसी आर्टिकल में, किसी भाग में चर्चा होगी, तो याद रखिएगा 148 से एक सौ इक्यावन तक इन आर्टिकलों को विशेष रूप से आप लोगों को याद जरूर रखना है। 148 में कहा गया कि भारत का एक CAG होगा, विशेष रूप से याद रखना है। नेक्स्ट अगर वहीं बात करें तो एक सौ उनचास में कहा गया कार्य और शक्तियाँ, इसके कार्य और शक्तियों की बात की गई है आर्टिकल एक सौ उनचास में। क्लियर है? नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 150 में कहा गया संघ एवं राज्यों के लेखा के प्रकार। देखिए, लेखा जो है, ऑडिट करने का जो अधिकार है, चाहे वो राज्य का हो या संघ का हो, किसी भी प्रकार का लेखा का प्रकार ही ऑडिट जरूर करेगा, विशेष रूप से याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें तो एक सौ इक्यावन आर्टिकल स्पष्ट ये बोलता है कि जो ऑडिट करेगा उसकी जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट किसे देगा। देखिए, अगर केंद्र से संबंधित कोई वित्त से संबंधित अगर काम किया है या ऑडिट किया है केंद्र से संबंधित, तो राष्ट्रपति को सौंपेगा और राष्ट्रपति आपका कहाँ रखेगा, संसद में रखेगा उस लेखा रिपोर्ट को। और वो वहीं अगर हम बात करें एक सौ इक्यावन के तहत ही राज्यपाल को ही रिपोर्ट देता है। अगर वो जिसका ऑडिट किया है वो राज्य से संबंधित है, किसी पर्टिकुलर राज्य से, तो संबंधित राज्य के राज्यपाल को रिपोर्ट सौंपेगा और राज्यपाल कहाँ रखेगा उस रिपोर्ट को, विधानमंडल में रखेगा। ये पॉइंट जरूर याद रखना है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए वेतन और भत्ते। तो वेतन भत्ते विशेष रूप से याद रखिए। देखिए इसके वेतन भत्ते की अगर हम बात करें तो वेतन इसका अभी हम बात करें तो दो लाख पचास हज़ार रुपये इसका वेतन और भत्ते साथ में गाड़ी और बेहतरीन आप जैसा कि सभी जानते हैं बंगले वगैरह दिए जाते हैं और भी कई सारी फैसिलिटी मुहैया करवाई जाती है सरकार के द्वारा। क्लियर है? तो याद रखिएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर चर्चा करते हैं भारत के CAG कौन है, यानी प्रथम CAG आपसे पूछा जाएगा। देखिए, हालांकि इसकी स्थापना तो अठारह सौ अंठावन में हो चुकी थी, लेकिन वो CAG नहीं पूछा जाता, आज़ादी के बाद से ही पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा, ये अगर हम बात करें तो प्रथम CAG के रूप में जाने जाते हैं C A G B Narahari Rao. B Narahari Rao का नाम याद रखना है। और इसके अलावा हम अगर बात करें तो वर्तमान जो अभी CAG हैं विशेष रूप से याद रखिएगा, CAG वर्तमान में जो गिरीश चंद्र मुर्मू है, विशेष रूप से याद रखिए आप लोग। और इसके बाद हम बात करें इसके कार्यों और शक्तियों की, तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट कार्यों की बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर भारत की संचित निधि एवं प्रत्येक राज्य की संचित निधि और यूटी की संचित निधि की लेखा परीक्षा करता है। याद रखिएगा, अगर भारत की संचित निधि हो या किसी पर्टिकुलर राज्य की संचित, संच-, संचित निधि हो या किसी यूटी की संचित निधि हो, इन तीनों की जांच कौन करता है? आपका CAG करता है। विशेष रूप से अगर पैसा वहाँ से निकालना या डालना है, सबकी जांच करता है आपका CAG. विशेष रूप से याद रखिए, एक रुपये कहीं से कहाँ जाता है पैसा और किस काम में लगता है, तो ये सारी जांच कौन करता है? आपका CAG करता है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम वही बात करें तो ये वाला पॉइंट और ज़्यादा महत्वपूर्ण याद रखिएगा। केंद्र सरकार के लेखों की रिपोर्ट और राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को देगा। याद रखिए, अगर केंद्र सरकार से संबंधित किसी, आ, किसी प्रकार का ऑडिट किया है तो राष्ट्रपति को देगा और राष्ट्रपति कहाँ पर रखेंगे? आपकी संसद में रखेंगे। और इसके अलावा अगर राज्य सरकार से संबंधित कोई लेखा की रिपोर्ट है तो वो राज्यपाल को संबंधित राज्य के राज्यपाल को देगा और राज्यपाल कहाँ रखेंगे? वो विधानमंडल में रखेंगे। क्लियर है? आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।